नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 21 और 22 अगस्त तुला राशि के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों, यहाँ दो दिनों के अंदर आपके जीवन काल में ऐसी खुशखबरी मिलने वाले हैं जिससे कि दोस्तों आपको करोड़ों का मालिक बना देगा। जी हाँ दोस्तों, और आप इस वीडियो में बताई गई बातों को आप समझ लेंगे तो दोस्तों आपके जीवन काल में कोई भी परेशानी तो नहीं होगी, लेकिन जो जो लाभ आपको मिलेंगे, जो जो खुशखबरी आपको मिलेंगे, इनसे आपका जीवन ही बदल जाएगा। तो दोस्तों, हम आप सभी से पहले यही निवेदन करेंगे कि दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। जी हाँ दोस्तों, दरअसल आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब आपके जीवन काल में बहुत ही बड़ा बदलाव होने वाला है। आखिर कब तक आपके जीवन काल में यह दुख भरी कहानी चलती रहेगी? कब तक आप अपने हक को छोड़ते रहेंगे? कब तक इस दुनिया का जुल्म आपके ऊपर चलता रहेगा? जी हाँ दोस्तों, आप भी सोचते होंगे कि हमारे समस्या ईश्वर कब हरेंगे, कब भगवान हमारे इन दुखों पर नजर पड़ेंगे, कब हमें इन गरीबी से मुक्ति मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, लेकिन अब दोस्तों इन सारी समस्या अब खत्म होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरियां हैं कि यह समय ईश्वर का आशीर्वाद आप सभी के कुंडली पर पड़ चुका है, जिनसे दोस्तों आप सभी को बहुत ही बड़े मौके मिलने वाले हैं। अब आप सभी के जीवन काल में भगवान आपके भाग्य को ही बदलने वाले हैं। आपको अब दुखों से छुटकारा देकर आपको सुखों की प्राप्ति करवाएगा। तो दोस्तों आपको आने वाले इन समय अवधि में कौन सी विशेष सावधानी भी यह समय रखनी होगी, कौन-कौन सी बड़ी-बड़ी खुशखबरियां आपको मिलने वाले हैं, कौन-कौन से नए मौके भगवान भोलेनाथ आपको देने वाले हैं, किन-किन क्षेत्रों में आपको लाभ मिलेगा, किन-किन कार्यों में आपको बहुत ही ज़्यादा प्रसन्नता मिलने वाली है, सभी जानकारियां आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आप इस वीडियो को अंत तक देख लेंगे तो दोस्तों आप सभी का जीवन काल ही बदल जाएगा, आपकी किस्मत सातवें आसमान पर होगा। तो आइए दोस्तों बात करते हैं। दोस्तों हम अपने जीवन काल में बहुत ही ज़्यादा मेहनत करते हैं, आप अपने कार्यों में दिन रात को एक कर देते हैं। आप यह कतई नहीं जानते हैं कि यह काम मेरा है या दूसरे का है, आप ईमानदारी पूर्वक करते हैं। साथ ही साथ दोस्तों आप भक्ति भाव के साथ साथ अपने जीवन काल में उन कार्यों में मेहनत करते हैं जिनमें ईश्वर का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। जी हाँ दोस्तों, आप पिछले समय में आपने ऐसा कर्तव्य किए हैं, ऐसा पुण्य कमाए हैं जिनमें भगवान का उपचारण हो। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों आप यह बात भूल जाते हैं कि आखिर भगवान आपके साथ नहीं है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि कभी-कभी अपने जीवन काल में आप निराश हो जाते हैं।
आप निराश ना होएं, भगवान हमेशा आपके साथ खड़ा है। जी हाँ दोस्तों, अब आपके जीवन काल में जो जो खुशखबरियां देने वाले हैं स्वयं भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से ही हैं, जो कि भगवान की कृपा से आपके जीवन काल में इतने बड़े बदलाव होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों कौन-कौन से बड़े बदलाव होने वाले हैं, कौन-कौन सी बड़ी खुशखबरियां मिलने वाले हैं, आगे इस वीडियो में सारी जानकारी आपको बताएंगे। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। जी हाँ दोस्तों, उससे पहले दोस्तों जो भी भगवान महादेव के सच्चे भक्त हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं, एक लाइक जरूर करें और कमेंट सेक्शन में जय महाकाल जरूर लिखें, जिससे कि भोलेनाथ का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो सके। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें। तो आइए दोस्तों बात करते हैं, शुरुआत करते हैं एक अच्छे विचार से, एक अच्छे ज्ञान से, जो कि आपको इन दिनों में ध्यानपूर्वक रखनी होगी। दोस्तों श्री कृष्ण जी कहते हैं, जैसे उबलते पानी में कभी परछाई नहीं दिखती, ठीक उसी प्रकार परेशान मन से समाधान भी नहीं दिखते। शांत होकर देखिए, सभी समस्याओं का हल मिल जाएगा। जितना इंतजार वो आपसे करवा रहा है, समय आने पर वो इतना देगा कि संभाल नहीं पाओगे। जी हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे इन बातों से सहमत हैं तो वीडियो को अभी लाइक जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों किसी पुरानी योजनाओं को क्रियान्वित करने का उचित समय है। आज कोई बहुत बड़ी दुविधा दूर होगी। घर के वरिष्ठ और अनुभवी लोगों के मार्गदर्शन से कई मुश्किलों का भी समाधान निकलेगा और मानसिक सुकून बना रहेगा। दोस्तों ध्यान रखें कि अपने स्वभाव में ईगो और गुस्से की स्थिति न आने दें, इसकी वजह से कई बनते काम बिगड़ सकते हैं। किसी भी संबंध को मधुर बनाकर रखना बहुत ही जरूरी होगा। बेहतर कि छोटी मोटी नकारात्मक बातों को नजरअंदाज रखें। इसमें फाइनेंस संबंधी कोई भी काम करते समय सावधान रहना भी जरूरी है। काम के दबाव के कारण कभी-कभी आप खुद को फंसा हुआ महसूस करेंगे। अचानक किसी खास मित्र के साथ मुलाकात होगी और किसी विशेष मुद्दे पर लाभदायक विचार विमर्श होंगे। धार्मिक आध्यात्मिक गतिविधियों में भी कुछ समय लगाने से शारीरिक और मानसिक ऊर्जा रहेगी और घर परिवार के मामले में अपनी उपस्थिति और सहयोग देना जरूरी है। आपका सहयोग उनके आत्मविश्वास को बढ़ाएगा। दोस्तों दिन कुछ व्यस्ततापूर्ण रहेंगे, लेकिन सफलता मिलने से थकान भी दूर हो जाएगी और आपकी कार्यशैली से लोग प्रभावित होंगे। दोस्तों आपके अच्छे कर्म होने के कारण और भगवान की कृपा से इसमें गृह स्थिति आपके लिए बहुत ही अनुकूल है। अचानक किसी अनजान व्यक्ति से मुलाकात आपके लिए बहुत ही फायदेमंद रहेगा। दोस्तों आज आपने बहुत बड़ी चतुराई से काम सफल करने वाले हैं। आज अपनी चतुराई से किसी भी समस्या का समाधान पाने में समक्ष रहेंगे। जो काम पिछले काफी समय से रुके हुए या अटके हुए थे, दोस्तों आज अल्प प्रयास से ही पूरे होने की संभावना है और किसी रिश्तेदार से शुभ समाचार भी मिलने से खुशी मिलेगी। दोस्तों आज बहुत ही व्यस्ततापूर्ण और लाभकारी दिन है। अपने उद्देश्यों पर पूरा ध्यान दें, अवश्य आपको सफलता मिलेंगे।
दोस्तों, आज आपके लिए बहुत ही व्यस्ततापूर्ण और लाभकारी दिन है। अपने उद्देश्यों पर पूरा ध्यान दें, आपको अवश्य सफलता मिलेंगे। पारिवारिक या सामाजिक गतिविधियों में भी अपने निर्णय को ही सर्वोच्च रखें। रिश्तेदारों के साथ व्यवहार करते समय व्यवहार में सभ्यता भी रखना जरूरी है। दोस्तों, इतने सारे खुशखबरियों और कामयाबियों के साथ साथ दोस्तों आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी रखने की जरूरत होगी। नकारात्मक प्रवृत्ति के लोगों से दूरी बनाकर रखें। ऐसे लोग आपकी मानहानि और अपमान का कारण बन सकते हैं। आपके गृह स्थिति बहुत ही अनुकूल है। कहीं भी निवेश संबंधी फैसला लेने से पहले उस पर उचित सोच विचार अवश्य कर लें। व्यवसाय में अगर कुछ नवीकरणीय या विस्तार संबंधी योजना बन रही है तो दोस्तों उसमें विशेष रूप से अपना ध्यान रखें। किसी बाहरी व्यक्ति की वजह से घर में कुछ नकारात्मक वातावरण होगा, बेहतर होगा कि दूसरे का हस्तक्षेप अपने परिवार पर न पड़ने दें। इनके साथ साथ दोस्तों इस समय व्यापार में बहुत अधिक ध्यान देने की आवश्यकता है। दोस्तों आपके विरोधी भी कुछ नुकसान करने की फिराक में रहेंगे। कार्य क्षेत्र की आंतरिक व्यवस्था में कुछ बदलाव करना जरूरी है। नौकरी पेशा व्यक्ति अपने लक्ष्य को पूरा करने में समर्थ रहेंगे। और दोस्तों घर परिवार के लिए भी समय निकालना पारिवारिक संबंधों को और अधिक मजबूत करेगा। वहीं दोस्तों आपके लव लाइफ के बारे में बात करें तो पति पत्नी के बीच उचित सामंजस्य रहेगा, जिससे आत्मविश्वास और आत्मबल में वृद्धि होगी। दोस्तों पति पत्नी आपसी सामंजस्य से घर की व्यवस्था मधुर बनाकर रखेंगे। प्रेम संबंधों में भी नजदीकी आएगी। दोस्तों आपके स्वास्थ्य के बारे में बात करें तो मौसम का असर आपके स्वास्थ्य पर हो सकता है। इस समय अपना इम्यून सिस्टम स्ट्रांग बनाने के लिए उचित आहार लें। वर्तमान नकारात्मक वातावरण की वजह से सावधानी रखना उचित रहेगा। आयुर्वेदिक चीज़ों का अधिक से अधिक सेवन करें। दोस्तों मैं बात करता आपके उपाय के बारे में। दोस्तों हर शुक्रवार के दिन मंदिर में जाकर माँ लक्ष्मी और भगवान विष्णु को लाल रंग का फूल अर्पित करें और प्रतिदिन सुबह उठकर स्नान आदि करके तांबे के लोटे से तुलसी को जल अर्पित करें और तुलसी के पत्ते को लोटे में डालकर पूजा करें। अब इस जल को घर के प्रत्येक स्थान पर छिड़कें। इससे दोस्तों आपके घर में सुख समृद्धि और धन की बरसात होगी। दोस्तों आप बात करते हैं आपका लकी रंग और लकी अंक क्या है। दोस्तों आपका लकी रंग गुलाबी है और लकी अंक पाँच है। दोस्तों भगवान माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।